नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम. मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मिथुन राशि वालों के लिए जुलाई महीना बहुत ही मिले जुले इफेक्ट के साथ आगे बढ़ेगा, जहाँ पर ये महीना आपकी पावर को बढ़ाएगा, आपकी बुद्धिमत्ता को यानी इंटेलिजेंसी में इंक्रीज करता हुआ दिखाई देगा। वहीं इस समय आपके अचानक खर्चे आपको परेशान कर सकते हैं। हालांकि आप अपनी बुद्धिमत्ता से अपने खर्चों को कैसे मैनेज करना है ये आप बखूबी कर लेंगे, परंतु उसके बावजूद भी चैलेंजेस आपके सामने जरूर खड़े दिखाई देंगे। अब इस महीने के बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको अंत तक मेरे साथ देखना है, क्योंकि मैं बहुत कुछ इंटरेस्टिंग इस मंथ के बारे में आपको बताने वाली हूँ। तो शुरू करते हैं मिथुन राशि वालों का जुलाई माह का मासिक राशिफल। और सबसे पहले जान लेते हैं इस माह के कैलेंडर के बारे में। तो 2 जुलाई को योगिनी एकादशी का व्रत किया जाएगा। 6 जुलाई को गुप्त नवरात्रि प्रारंभ हो रही है। वहीं 7 जुलाई को भगवान जगन्नाथ रथ यात्रा निकाली जाएगी। 17 जुलाई को देवशयनी एकादशी मनाई जाएगी। 21 जुलाई को गुरु पूर्णिमा का पर्व अपने गुरु के सम्मान में मनाया जाएगा। और 22 जुलाई को श्रावण मास, जो कि शिव का मास है, जिसका इंतजार हर शिव भक्त को रहता है, वह आने वाला है। और हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी श्रावण मास की पूजा का आयोजन हमारे संस्थान में किया जा रहा है। तो यदि आप इस पूजा को बुक करवाना चाहते हैं, इस पूजा से जुड़ना चाहते हैं, तो स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं ग्रहों की स्थिति पर कि इस माह ग्रहों की स्थिति में क्या फेरबदल होगा। सबसे पहले सूर्य की बात करते हैं, जो कि अपनी समराशि मिथुन में विराजमान है और 16 जुलाई को अपनी समराशि कर्क में प्रवेश करेंगे। बुध ग्रह की यदि बात करें तो वर्तमान में अपनी अतिमित्र राशि कर्क में विराजमान है और 19 जुलाई को आपके राशि स्वामी आ जाएंगे सिंह राशि में, जो कि उनकी अतिमित्र राशि है। वहीं मंगल ग्रह की बात करें, वर्तमान में अपनी खुद की राशि मेष में स्वग्रही होकर विराजमान है। 12 जुलाई को वे अपनी मित्र राशि वृषभ में प्रवेश करेंगे। गुरु ग्रह इस पूरे माह अपनी समराशि वृषभ में विराजमान रहेंगे। शुक्र वर्तमान में अपनी अतिमित्र राशि मिथुन में विराजमान है और 7 जुलाई को वे अपनी अतिमित्र राशि कर्क में प्रवेश करेंगे। शनि ग्रह इस पूरे माह अपनी मूल त्रिकोण की राशि कुंभ में स्वग्रही होकर विराजमान रहेंगे। वहीं राहु और केतु अपनी समराशियां मीन और कन्या में विराजमान रहने वाले हैं। तो ये तो हुई ग्रहों की राशि परिवर्तन की बात। और आप सभी जानते हैं कि इस राशि परिवर्तन पर ही आधारित होता है हमारा मासिक राशिफल। तो शुरू करते हैं मिथुन राशि वालों का जुलाई माह का मासिक राशिफल। और हमेशा जैसे मैं आपको बताती हूँ कि ये जो मैं राशिफल आपको देती हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित रहता है और आप इसे अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं।
तो सबसे पहले आपके राशि स्वामी की बात कर लेते हैं, जो कि है बुध। और बुध बहुत ही मिक्स रिजल्ट आपको इस माह देने वाले हैं। देखिए, लग्नेश बुध तो बहुत अच्छे रिजल्ट पूरे माह देंगे, क्योंकि पहले तो वे आपके द्वितीय भाव सेकंड हाउस में जाकर अपनी अतिमित्र राशि कर्क में विराजमान रहेंगे और 19 जुलाई को बुध यानी आपके राशि स्वामी राशि परिवर्तन कर आपके थर्ड हाउस यानी अपनी अतिमित्र राशि सिंह में प्रवेश कर जाएंगे। बुध का ये जो राशि परिवर्तन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोनों ही परिस्थितियों में आपके राशि स्वामी के हिसाब से बुध के रिजल्ट बहुत ही पॉजिटिव रहेंगे। पहले तो आपके राशि स्वामी अपने से एक घर आगे बैठेंगे, उसके बाद में वे अपने से तृतीय जाकर बैठेंगे, जो आपकी पावर को बढ़ाएंगे, आपकी इंटेलिजेंसी में वृद्धि करेंगे। इस समय आप बहुत सोच समझ कर डिसीजन लेंगे, बहुत कैलकुलेटिव होकर सोचेंगे, कोई भी काम जल्दबाजी में नहीं करेंगे, जिसके परिणाम आपको बहुत ही पॉजिटिव मिलेंगे। इस समय समाज में आपका सम्मान बढ़ेगा, आपका तेज बढ़ेगा, आपकी पावर बढ़ेगी, रुतबा बढ़ेगा, क्योंकि सूर्य भी आपके राशि में आकर महीने के प्रारंभ में बैठेंगे, शुक्र भी बैठ रहे, तो ये जो सूर्य की जो ऊर्जा है वो उस समय आपको ऊर्जावान बनाएगी। पर कहीं कहीं थोड़ा सा मतिभ्रम हो जाना, थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाना, ये आपको नेगेटिव रिजल्ट दे सकता है। आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रख के आगे बढ़ना है कि आपको ये नेगेटिव रिजल्ट ना मिले। अब यहाँ आपके राशि स्वामी आपकी बुद्धिमत्ता से आपके मनी मैनेजमेंट को और अधिक इम्प्रूव करेंगे, जिससे पैसों की आवक बढ़ेगी, आपकी इंटेलिजेंसी को बढ़ाएंगे, आपके रिश्तों में भी आप बहुत सावधानी के साथ और बहुत मितव्ययता के साथ आगे बढ़ेंगे। इससे आपके रिश्तों में मिठास घुलेगी। वाणी से आप अपने मित्रों को और अधिक गहरा मित्र बना लेंगे और आपके शत्रुओं को भी मित्रता करने पर विवश कर देंगे। यानी बुध आपको आपके राशि स्वामी के हिसाब से बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट देगा। अब आते हैं आपके सुख स्थान पर, क्योंकि सुखेश भी बुध है। तो सुख स्थान के हिसाब से अगर मैं बुध की बात करूं तो पहले तो बुध के रिजल्ट 19 जुलाई तक बहुत अच्छे रहेंगे, क्योंकि बुध आपके सेकेंड हाउस में बैठे हैं। यहाँ पर आपके सुखों में वृद्धि करेंगे, लग्जरी में वृद्धि करेंगे, अटके हुए कामों को भी आपके पूर्ण करते हुए दिखाई देंगे। मनी मैनेजमेंट आपको सिखा देंगे, इसलिए आर्थिक समस्याएं नहीं होगी। पर 19 जुलाई के बाद जैसे ही बुध आपके थर्ड हाउस में आएंगे तो बुध हो जाएंगे सुखेश हो जाएंगे अपने से बारहवें, और जैसे ही सुखेश अपने से बारहवें बैठेंगे तब कुछ चैलेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। अचानक से खर्चे आपको परेशान करेंगे, चाहे गाड़ी खराब हो जाना, चाहे घर पर अचानक से कोई खर्चा आ जाना, चाहे अचानक से कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम खराब हो जाना और आपके ऊपर खर्चा आ जाना कि आपको अब नया लाना पड़ेगा।
तो इस तरह की समस्याएं आपको देखने को मिल सकती है। ये चैलेंजेस आपको एक्सेप्ट भी करने पड़ेंगे और स्पोर्टिंगली लेने पड़ेंगे, तभी आप इससे इजीली बाहर निकल पाएंगे, वरना निराश हताश होकर आप कुछ भी पॉजिटिव नहीं कर पाएंगे। और वैसे भी क्यों हो, पॉजिटिविटी को तो अपने अंदर हमेशा बनाए रखना चाहिए। देखिए, अच्छा दिन कभी भी एक जैसा नहीं रहता, उतार चढ़ाव जीवन में चलता है, तो बुरा दिन भी एक जैसा नहीं रहता। कुछ चैलेंजेस, कुछ कठिन समय हमें कुछ सिखा के जाते हैं, इसीलिए हमें उनसे सीख लेकर एक उसे एक पॉजिटिवली आगे बढ़ना चाहिए, तभी हम उन कठिनाइयों को पार कर पाते हैं। तो बुध के रिजल्ट इस वजह से आपके लिए थोड़े से मिक्स रहने वाले हैं। अब आते हैं आपके सेकंड हाउस पर। देखिए, सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं चंद्रमा। चंद्रमा सेकंड हाउस में बैठा है, थोड़ा सा इमोशनल आपको करेगा ही, पर यहाँ पर सूर्य आ जाएंगे, शुक्र भी आ जाएंगे, बुध उन्नीस जुलाई तक बैठे हैं, तो डेफिनेटली इस स्थान में ग्रहों की हलचल चलती रहेगी और उस वजह से समय समय पर आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलते हुए दिखाई देंगे। कोर्ट कचहरी जैसे मामलों में सफलता मिलेगी, आपके अधिकारी आपसे प्रसन्नचित्त नजर आएंगे। वहीं कभी-कभी आर्थिक समस्याएं भी, आर्थिक फ्लक्चुएशन भी आपको देखने को मिलेगा, पर सोच समझकर अगर आप डिसीजन लेंगे तो वो समस्याएं भी नहीं रहेगी। तो आपको सेकंड हाउस मिक्स रिजल्ट दे सकता है। अब आते हैं आपके थर्ड हाउस पर। आपके पराक्रम भाव के स्वामी हैं सूर्य, और सूर्य 16 जुलाई को परिवर्तित होंगे। पहले तो सूर्य आपकी राशि में आकर बैठ रहे हैं, तो सूर्य का आपकी राशि में बैठना, अपने से ग्यारहवां बैठना बहुत अच्छा, आपके बल और पराक्रम को बढ़ाएगा, आपकी डिसीजन मेकिंग को बढ़ाएगा, आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी करेगा। इस समय अगर कोई भी डिस्प्यूट आपके भाई बहनों से चल रहा है तो वो खत्म हो जाएंगे। इस समय आपकी पावर में वृद्धि होगी और पावरफुल तरीके से आप डिसीजन भी ले पाएंगे। तो सूर्य ओवरऑल आपको बहुत शानदार बेस्ट रिजल्ट देगा। पर जैसे ही सूर्य आ जाएंगे आपके सेकेंड हाउस में, अपने से बारहवें चले जाएंगे, तो थोड़ी सी एरिगेंसी आ जाना, थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाना, थोड़ा डिसीजन जल्दबाजी में ले लेना जिससे नुकसान हो जाना, ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हो सकती है। तो आपको बेसिकली मैं बताऊं तो 16 जुलाई के बाद बहुत केयरफुल रहना है और कोई भी कार्य जल्दबाजी में नहीं करना है, बस इस बात का आप ध्यान रख लें। अब आते हैं आपके फिफ्थ हाउस पर। देखिए, फिफ्थ और ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड हैं आपके शुक्र, और शुक्र पहले तो आपके राशि में आकर बैठ रहे हैं और उसके बाद 7 जुलाई को यानी महीने के प्रारंभ में ही आपके सेकेंड हाउस में चले जाएंगे।
सेकंड हाउस में शुक्र जैसे ही जाएंगे आपको बहुत अच्छे परिणाम शुक्र देते हुए दिखाई देंगे। यहाँ पर शुक्र के रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छे मिलते हुए दिखाई देंगे। धन स्थान में जाएंगे तो पैतृक संपत्ति दिलवाएंगे। जो स्टूडेंट्स हैं उनको पढ़ाई में अच्छे परिणाम मिलेंगे। वहीं संतान से आपको अच्छा सुख सुख प्राप्त होगा। यदि आपकी फीमेल संतान है यानी बच्चियां हैं, बेटियां हैं, तो वो बेटियां आपको गौरवान्वित महसूस करवाएगी, यानी आपको प्राउड फील करवाएगी। आर्ट्स के स्टूडेंट के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी भरा ये समय रहने वाला है। वहीं शुक्र चूंकि ट्वेल्थ हाउस के भी लॉर्ड हैं, पहले अपने से एक घर आगे और उसके बाद अपने से थर्ड जाकर बैठेंगे, तो डेफिनेटली बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे। शुक्र के ये परिणाम आपके खर्चों में कमी लेकर आएंगे। वहीं विदेशों से बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। विदेश यात्रा का सपना पूरा हो जाएगा। विदेशों से आ, मिलकर अगर विदेशी करेंसी आप लाना चाहते हैं या कुछ उससे जॉइंट आप कुछ काम करना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होते हुए दिखाई देंगे। तो शुक्र आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देते हुए दिखाई देंगे। अब आते हैं आपके सिक्स्थ हाउस पर। देखिए, आपके सिक्स्थ और इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड है मंगल। यहाँ पर मंगल की पोजीशन की अगर मैं बात करूं तो मंगल लाभेश है, लाभ भाव में ट्वेल्थ ऑफ जुलाई तक बैठेंगे। इलेवेंथ हाउस में मंगल का स्वग्रही होकर बैठना आपके स्टेबल लाभ को बढ़ाएगा, स्थायी लाभ को बढ़ाएगा। वहीं इस समय कर्ज की स्थितियों से मुक्ति मिल जाएगी, आपके शत्रु समाप्त हो जाएंगे, आपकी डिसीजन मेकिंग इंप्रूव होगी, स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी, हेल्थ प्रॉब्लम इंप्रूव होगी। वहीं जब मंगल आपके ट्वेल्थ हाउस में आ जाएंगे तब इलेवेंथ और सिक्स्थ हाउस के हिसाब से बेहतरीन परिणाम देंगे, क्योंकि सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अपने से सेवन्थ बैठकर अपने ही घर को देखेगा। तो इस समय भी कोई बड़ी फाइनेंशियल प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी। वहीं आपकी डिसीजन मेकिंग इंप्रूव होगी और कुछ बड़े फैसले आप इस समय ले सकते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव निकलेंगे। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे, लेवल और सर्कल बढ़ता हुआ दिखाई देगा, कुछ वीआईपीज आपके सर्कल में जुड़ते हुए दिखाई देंगे। तो मंगल ओवरऑल आपको बहुत ही अच्छे और पॉजिटिव रिजल्ट इस महीने देगा। अब आते हैं आपके सेवन्थ हाउस पर और टेंथ हाउस पर, क्योंकि सेवन्थ और टेंथ हाउस के लॉर्ड हैं गुरु, और गुरु आपके ट्वेल्थ हाउस में जाकर विराजमान हो रहे हैं। यहाँ खर्च भाव में गुरु बैठे, पर यहाँ गुरु बेहतर रिजल्ट नहीं दे पाएंगे, क्योंकि खर्च भाव अच्छा नहीं माना जाता, ट्वेल्थ हाउस को अच्छा नहीं मानते, और गुरु एक बहुत ही सौम्य ग्रह है, सॉफ्ट ग्रह है, इसीलिए गुरु के रिजल्ट यहाँ इतने अच्छे नहीं मिलेंगे। तो आपको थोड़ा सा कर्म करना पड़ेगा, कर्म प्रधान बनना पड़ेगा।
वहीं टेंथ हाउस में राहु भी बैठे हैं, जो कि काम में चैलेंजेस लाते हुए दिखाई देंगे, यानी हर समय कुछ न कुछ चैलेंज आपके सामने दिखाई देगा। पर इस समय आप डिसीजन मेकिंग आपकी इंप्रूव होगी, कोई लीगल मामलों में आपको सफलता जरूर राहु दिलवाएंगे, क्योंकि राहु टेंथ में बैठकर कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में उत्तम सफलता दिलवाते हैं। तो यहाँ पर ऐसे मामलों में आपको क्लीन चिट मिल सकती है, कुछ अच्छा फायदा हो सकता है, कुछ न कुछ लाभ आपको जरूर मिलेगा। पर शांति से, धैर्य से अपने कार्यों को करें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। अब आते हैं आपके एट्थ और नाइन्थ हाउस पर। नाइन्थ हाउस में शनि स्वग्रही होकर बैठे हैं, एट्थ हाउस के भी लॉर्ड हैं, तो शनि यहाँ आपके भाग्य को बढ़ा रहे हैं। इस समय अचानक धन लाभ की स्थितियां आपको देखने को मिलेगी, यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। लगातार शनि के रिजल्ट आपके लिए बेहतरीन बने हुए हैं, तो इस समय आप अपने लक फैक्टर को आजमा सकते हैं, पर सोच समझ कर निवेश करें। कोई भी काम जल्दबाजी में नहीं करना है, इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। तो ये हुआ मिथुन राशि वालों का जुलाई माह का मासिक राशिफल। अब हमेशा की तरह कुछ उपाय लेकर आई हूँ जो कि आपके इस माह को पॉजिटिव और पॉजिटिव बना सकते हैं। सावन में हर रोज चावल और गाय के दूध की खीर बनाकर भगवान शिव को अर्पित करें। सावन के किसी भी सोमवार के दिन शिवलिंग पर सरसों के तेल से अभिषेक करें। गुरु पूर्णिमा के दिन साबुत मूंग का दान करने से पुण्य फल की प्राप्ति होती है। अमावस्या के दिन एक पीपल का पौधा अपने घर के आसपास जरूर लगाएं, क्योंकि इससे आपके पितृ हमेशा आप पर खुश रहेंगे। देवशयनी एकादशी के दिन ब्राह्मण को पीला भोजन कराने से पुण्य फल की प्राप्ति होगी। तो ये उपाय आपको इस माह करने हैं। परंतु यदि आप अपनी जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने भविष्य से संबंधित क्वेरीज करना चाहते हैं, कुछ डाउट्स है उनको क्लियर करना चाहते हैं और सही रेमेडीज से अपने भविष्य को संवारना चाहते हैं, तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप करके आप संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, कालसर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।